तो फाइनली house of dragon में वॉर की स्टार्टिंग हो चुकी है और जो rhaenyra targaryen है उसे मिस्टर ड्रैगन भी मिल चुका है और एलिस की मदद की वजह से डीमन भी अपने सेंस में आ चुका है, यानी कि डीमन को ये पता है कि उसे अब क्या करना है। और इस एपिसोड में एलिना ने भी बहुत बड़ा स्पॉइलर दे दिया है। और सीजन वन के फिनाले को देखने के बाद मैंने कुछ ज्यादा उम्मीद कर ली थी सीजन टू के फिनाले के लिए, लेकिन जो सीजन टू का फिनाले है वो इतना ज्यादा स्पेशल नहीं है, लेकिन जो एपिसोड है वो इतना ज्यादा बुरा भी नहीं है। तो हमें house of dragon के एंडिंग में ये सब पता चला है कि सारी आर्मी रेडी हो चुकी है फाइट के लिए और ब्लैक टीम के जितने भी ड्रैगन राइडर है वो फाइट के लिए एकदम तैयार है और daemon targaryen ने भी अपने आर्मी को तैयार कर लिया है फाइट के लिए और डीमन और रिनेरा भी एक दूसरे से फिर से मिलते हैं और हमें सीजन थ्री में dance of dragon देखने के लिए मिलेगा। और दोस्तों मैं हूं एस और आप देख रहे हो Beast TV और आज मैं house of dragon के सीजन टू के Final Episode का Breakdown करने वाला हूँ। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी वीडियो के लिए। तो एपिसोड की स्टार्टिंग हुई टायलर के दिखने से, जो कि टायर आर्की से डील कराए उनकी शिप के लिए ताकि वो गलेट के ब्लॉकेट को ब्रेक कर सके। और ये डील करने के लिए एमन ने बोला था एपिसोड सिक्स में, लेकिन शिप्स के बदले टायर आर्की स्टेप स्टोन मांगती है और ये वही जगह है जहाँ कोल्ड और डीमन ने फाइट की थी उस जगह को आजाद करने के लिए। लेकिन इनके फ्री कराने का कोई फायदा नहीं रहा क्योंकि हायरार्की के पास वो जगह फिर से आ चुकी है। और दूसरी साइड वेगार और एमन ने शार्क पॉइंट को पूरी तरह से जला के रख दिया है क्योंकि जो शार्क पॉइंट के रीजन है वो डायरेक्टली ड्रैगन स्टोन से है। और रीनेरा के बाद तीन ड्रैगन देखने के बाद एमन ये बात समझ चुका है कि अब वो इनविजिबल नहीं है। और एमन को पहले ये लगता था कि वो इनविजिबल है क्योंकि उसके पास सबसे बड़ा ड्रैगन है, लेकिन अब इस जगह में सब कुछ चेंज हो चुका है क्योंकि ब्लैक्स के पास अब टोटल सेवन ड्रैगन है और इसलिए एमन ने शार्क पॉइंट को डिस्ट्रॉय कर दिया। और दूसरी साइड एरिस किंग एगन के साथ होता है और जब से एरिस को ये बात पता चली है कि रीनेरा के पास ओल्ड ड्रैगन राइडर आ चुके हैं तो इसलिए वो एगन को जल्दी से जल्दी ठीक करने की कोशिश कर रहा है क्योंकि उसे ये बात पता है कि एमन ये वॉर को हारने वाला है। और एलिस ने ये प्लान बनाया था कि सब कुछ जब तक ठीक नहीं हो जाता उसे एगन को छुपाना होगा और सही मौके का इंतजार करना होगा। और दूसरे सीन में हमें प्रिंस जेस भी दिखाया जाता है और जेस की एल्फ के साथ फाइट हो जाती है क्योंकि जेस का कहना यह है कि कोई भी ड्रैगन को राइड करने लगेगा तो जो न्यू राइडर है और उसमें कोई अंतर नहीं रहेगा। और जेस ये बात अच्छे से जानता है कि वो भी एक बास्टर्ड ही है और इसलिए जेस अपनी मदर के फैसले से खुश नहीं है। और जो एल्फ का एटीट्यूड है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है जब से सिल्वर विंग ने उसे चुना है अपने राइडर के रूप में। और एल्फ को ये भी लगता है कि वो प्रिंस से बेटर है क्योंकि जो उसका ड्रैगन है वो प्रिंस के ड्रैगन से भी बड़ा है। और ये इमेजिन करो कि एल्फ को वर्मातोल चुन लेता तो वो अपने आप को किंग ही समझने लगता। और जो सिल्वर विंग है वो house of dragon का तीसरा बिगेस्ट ड्रैगन है। और दूसरी साइड एमन भी अपनी सिस्टर के पास जाता है क्योंकि उसके पास भी एक ड्रैगन है और dream fire fourth biggest dragon है वेलगार के बाद। और इसलिए एमन ये चाहता है कि उसकी सिस्टर उसकी मदद करे फाइट में, लेकिन जो उसकी सिस्टर एलिना होती है वो साफ साफ मना कर देती है फाइट करने के लिए क्योंकि उसे किसी को भी जलाना नहीं था। लेकिन यहाँ एमन जबरदस्ती करता है एलिना के साथ, लेकिन यहाँ एलिसेंट उसे रोक देती है।
लेकिन एमन दूसरी बार अपनी सिस्टर के पास आता है उसे कन्विंस करने के लिए। लेकिन यहाँ लीना उसे ये कहती है कि उसने जाने से मना किया तो क्या वो उसे भी एगोन की तरह जला देगा? और ये सुनने के बाद एमन ये कहता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। लेकिन यहाँ अलीना ये कहती है कि मुझे सब कुछ पता है, मैंने सब कुछ देखा है और वैसे भी एगोन फिर से किंग बन जाएगा और उसी को विक्ट्री मिलेगी और वही आयरन थ्रोन में फिर से बैठेगा। और वो ये भी उसे कहती है कि तुम्हारी जो डेथ है वो गॉड आई में होगी, जहाँ तुम डूब के मारे जाओगे। और ये सबसे बड़ा स्पॉइलर है जो अलीना ने दिया है। और गॉड आई में एक और कैरेक्टर की डेथ होती है। और दूसरी साइड एलिस रिवर डीमन को कुछ ऐसा दिखाती है जिसे देख के डीमन बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। और ये चीज तो हमने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि हमें ये देखने के लिए मिलेगा। और जैसे डीमन गॉडहुड में हाथ रखता है वैसे उसे फ्यूचर के विजन आने लगते हैं, जहाँ डीमन ये देखता है कि एक इंसान एक पेड़ के अंदर बंधा हुआ है और उस इंसान के फेस में एक रेवन भी बना हुआ होता है। और game of thrones में ब्रेन भी इसी से मिलता है। और डीमन उस जगह में व्हाइट वॉकर की आर्मी को भी देखता है और वो अपने विजन में ये भी देखता है कि वहाँ बहुत सारे सोल्जर मरे पड़े हैं और वो ये भी देखता है कि वहाँ ड्रैगन भी मरे पड़े हैं। और इस जगह में टोटल तीन ड्रैगन मरे पड़े थे और इस जगह में जो ड्रैगन मरे उनका नाम है सी स्मोक, वर्मातोल और तीसरा है टेसारियोन। और ये तीनों ड्रैगन इस जगह में मरे पड़े हैं। और इसके बाद डीमन अपने विजन में ये देखता है कि आसमान में रेड कॉमिक होता है और उसके सामने तीन ड्रैगन एग्स भी होते हैं जो आग में जल रहे होते हैं। और यहाँ हमें डेनेरिस टारगेरियन भी दिखाई जाती है जिसके ड्रैगन अभी अभी एग से बाहर आए हैं। और उसके बाद डीमन अपने विजन में ये देखता है कि वो गॉड आई रिवर में डूब रहा होता है। और उसके बाद डीमन ये देखता है कि आयरन थ्रोन में rhaenyra क्राउन पहन के बैठी हुई होती है। और हमें डीमन के विजन में अलीना भी दिखाई जाती है जो डीमन को ये बोलती है कि ये सारी एक स्टोरी है और तुम्हें इस स्टोरी में अपने पार्ट को प्ले करना है। और ये सब देखने के बाद डीमन को ये बात समझ आ जाती है कि उसे क्या करना है। और इसलिए जैसे rhaenyra उसके सामने आती है तो डीमन अपना पर्पस rhaenyra को बताता है कि उसे क्या करना है और वो rhaenyra के सामने सर भी झुकाता है। और इस सीजन में daemon targaryen का बहुत ज्यादा कैरेक्टर डेवलपमेंट हुआ है। तो आप सबको मैं सीरियसली बताऊं तो जो house of dragon का Final Episode है वो एक स्पॉइलर एपिसोड है। और उसके बाद हमें सर क्रिस्टन कोल दिखाया जाता है जो क्वीन के रुमाल को सूंघ रहा होता है। और यहाँ कोल ये चीज रियलाइज कर लेता है कि आर्मी का कोई फायदा नहीं है ड्रैगन के सामने। और ड्रैगन की फाइट देखने के बाद कोल को बहुत बड़ा सदमा लगा है और कोल ये बात भी जानता है कि उसका अंत अच्छा नहीं होने वाला है। और क्वीन के भाई को ये बात पता चल जाती है कि जो कोल है वो उसकी बहन को बचा रहा है और इसलिए वो कोल को धमकी भी देता है। लेकिन यहाँ कोल ये बताता है कि क्वीन ने उसकी दो बार जान बचाई है और इसलिए वो क्वीन को फॉलो कर रहा है। और दूसरी साइड जो कॉलेज बेलेरियन है वो अपने बास्टर सन की मदद करने की कोशिश करता है, लेकिन जो उसका बास्टर सन होता है वो रिफ्यूज कर देता है उसकी मदद को। और उसका कहना यह है कि जब उसे मदद चाहिए थी जब मदद नहीं की, लेकिन अब क्या हो गया जिसकी वजह से वो उनकी मदद कर रहा है। और कॉलेज ने अपने बास्टर सनों की मदद पहले इसलिए नहीं की थी क्योंकि उसकी वाइफ जिंदा थी, लेकिन अब उसकी डेथ हो चुकी है और कॉलेज के पास कोई भी नहीं बचा है, इसलिए वो अपने बास्टर सनों को अपनाना चाहता है। और जो रीना थी वो rhaenyra के बेटों से अलग निकल चुकी थी इस जगह के वाइल्डेस्ट ड्रैगन को ढूंढने के लिए, और वो उस ड्रैगन को ढूंढते ढूंढते बहुत ज्यादा दूर आ जाती है।
लेकिन उसे फाइनली उसे वाइल्ड ड्रैगन मिल जाता है। और जो ये वाइल्ड ड्रैगन है इसका नाम है सीप स्टीलर। और इस जगह में बस हमें इतना ही दिखाया है और इस जगह में हमें ये चीज नहीं दिखाई गई है कि रीना ने जिस वाइल्ड ड्रैगन के साथ बॉन्ड किया है कि नहीं किया है। और इस एपिसोड की जो चीज इंपॉर्टेंट नहीं थी मैंने उसे कवर नहीं किया है। और मुझे पता है कि ये वीडियो बहुत ज्यादा लेट आई है, लेकिन मैं आप सबको ये बता दूं कि मैं house of dragon के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ। और जो लोग इंटरेस्टेड है house of dragon की series के ऊपर वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट डालने वाला हूँ। और हम बात करेंगे house of dragon की डिटेल के ऊपर जो आप लोगों ने मिस कर दिया होगा। और हम सब मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। सायोनारा।